क्लास 10th chapter 14 में हम बात करते हैं अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत पर। क्या होते हैं अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत, Non Renewable energy sources किन्हें कहते हैं? आइए हम देखते हैं। हम जानते हैं कि हम बहुत अधिक समय तक जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम आदि पर निर्भर नहीं रह सकते। ये स्रोत तो किसी न किसी दिन क्या होंगे, समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि इनके भंडार क्या हैं, सीमित हैं। तो ऊर्जा के ऐसे स्रोत जो किसी न किसी दिन समाप्त हो जाएंगे और इनके भंडार क्या हैं, सीमित हैं, जिनको हम जीवाश्म ईंधन कहते हैं, कोयला, पेट्रोलियम आदि की बात हम करते हैं। मतलब ऊर्जा के ऐसे स्रोत जो बार बार उपयोग में लाने के बाद उन्हें पुनः स्थापित या पुनर्स्थापन उसका संभव नहीं होगा, क्योंकि ये लाखों वर्षों की प्रक्रिया के बाद में पृथ्वी के अंदर बनते हैं और हम इनका दोहन जिस तेजी से कर रहे हैं तो फिर निश्चित रूप से इनका उपयोग या इन स्रोतों का बार बार उपयोग कर लेने के बाद इनका पुनर्स्थापन किया जाना संभव नहीं होगा। तो ये स्रोत निश्चित ही किसी न किसी दिन क्या होंगे, समाप्त हो जाएंगे। तो ये कोयला है, पेट्रोलियम है, जीवाश्म ईंधन है, ये हमारे अनवीकरणीय ऊर्जा स्रोत हैं। तो ऐसे स्रोत अनवीकरणीय स्रोत या समाप्य स्रोत कहलाते हैं। ये किसी न किसी दिन समाप्त होने वाले हैं। ये है कोयला, पेट्रोलियम आदि। तो ऊर्जा के ऐसे स्रोत जिनके बारे में हमने बात की कि एक न एक दिन ये क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे, और इनके भंडार क्या है, बहुत सीमित हैं। तो ये स्रोत जो बार बार उपयोग में लाने के बाद इनका पुनर्स्थापन भी नहीं हो पाएगा, ऐसे स्रोत अनवीकरणीय स्रोत या समाप्य स्रोत कहलाते हैं। जैसे कोयला है, पेट्रोलियम है, ये हमारे क्या है, अनवीकरणीय स्रोत हैं। अब बात करते हैं हम नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत या Renewable energy sources की। जो ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत कौन कौन से हैं, तो ऊर्जा के ऐसे स्रोत जो बार बार उपयोग में लाने के बाद भी उनका पुनः स्थापन क्या होगा, संभव होगा। हमारे नेचुरल या प्राकृतिक पर्यावरण में नवीकरणीय ऊर्जा बहुत प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है और इन भंडारों के खाली होने की व्यवहारिक संभावना भी क्या है, नगण्य है। और हम इनसे कंटिन्यूस एक निश्चित रेट पर ऊर्जा की जो है कांस्टेंट आपूर्ति या नियत आपूर्ति ले सकते हैं। मतलब क्या होगा कि ये ऊर्जा स्रोत बार बार उपयोग में लाने के बाद में भी क्या है, इनका पुनः स्थापन क्या है, संभव है। जैसे wind energy है, पवन ऊर्जा है, तो हवा चलती रहेगी और हम wind energy को प्राप्त करते रहेंगे। कभी वो तेज चलेगी, कभी वो कम चलेगी, परंतु हम कंटिन्यूस रूप से कांस्टेंट रेट से ऊर्जा की आपूर्ति को लंबे समय तक या यूं कहें कि हमेशा के लिए प्राप्त करते रहेंगे। जैसे जल ऊर्जा है तो वर्षा होती रहती है और वर्षा कभी कम कभी ज़्यादा होती रहेगी और विद्युत ऊर्जा का, जल विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता रहेगा। या यूँ कहें कि सौर ऊर्जा से हमें निश्चित रूप से सौर पैनल और सौर सेल और अन्य माध्यमों से ऊर्जा की आपूर्ति सतत रूप से होती रहेगी। तो ऐसे ऊर्जा स्रोत कहलाएंगे नवीकरणीय या असमाप्य स्रोत, जिनकी दीर्घकालीन उपलब्धता संभव है और इन भंडारों के खाली होने की जो व्यवहारिक दर है वो नगण्य है। मतलब ये लगातार चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, हम इनका उपयोग करते रहेंगे। तो ऐसे ऊर्जा स्रोत कहलाएंगे नवीकरणीय या Renewable energy sources या असमाप्य स्रोत। तो आज हम देख रहे हैं कि हमने समझा नवीकरणीय और अनवीकरणीय। तो अनवीकरणीय में कौन है? कोयला और पेट्रोलियम, जिनके भंडार सीमित हैं और वे क्या हो सकते हैं, समाप्य स्रोत हैं। और नवीकरणीय स्रोत जिनके भंडार आप कहें कंटिन्यूस है, असीमित है, Renewable सोर्सेज हैं, जैसे पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा आदि। धन्यवाद।